पूरी दुनिया नए साल का जश्न मना रही थी उस वक्ट पॉपुलर मेसेजजिंग एप वाटसैप कुछ समय के लिए दुनिया के कुछ हिस्सों में बंद हो गया था इसमें भारत भी शामिल है वाटसैप ने भारतिय समयानुसार करीब रात बारा बजे से रात एक बजे तक काम करना बंद कर दिया था हाला कि अब वाटसैप को रिस्टोर कर लिया गया है और ये ढंग से काम भी कर रहा है लेकिन कल रात लोगों को निराशा जरूर हुई होगी क्यूंकि अपने महत्वपून समय में ही काम करना बंद कर दिया था कुछ लोगों को मेसेज भेजने में तकलीफ हो रही थी तो कुछ के भेजेगाए मेसेज डिलिवर नहीं हो पा रहे थे वाट्सअप डाउन होने के बाद लोगों ने ट्विटर का रू किया और जमक कर मीम और जोक्स पोस्ट किया इसमें वाट्सअप इस डाउन, वाट्सअप स्टबद वर्किंग जैसे है शटाइग भी शामिल थे यहाँ पर ये बताना भी जरूरी है कि पूरी दुनिया में एप के 1.3 बिलियन मन्थली एक्टिव यूजर्स हैं वहीं अकेले भारत में 200 मिलियन मन्थली एक्टिव यूजर्स हैं प्राप्त जानकारी के अनुसार एप को करीब 12.40 मिनट तक रिस्टोर कर लिया गया था लेकिन कुछ हिस्सों में फिर भी दिक्कतें जारी थी रिपोर्ट्स के मताबिक रात एक बजे को एप को पूरी तरह से ठीक किया गया बाद में वाट्साप के एक प्रवक्ता ने कहा कि दुनिया भर के वाट्साइप फ्यूजर्स ने आज कुछ समय के लिए आउटेज का अनुभव किया जिसे अब भल कर लिया गया है असुविधा के लिए हम खेद व्यक्त करते हैं